भारतीय लोग तांत्रिक विवस्था की सक्ती हमारी संसद में प्रकट होती है जिसने अपनी वेशक सासं से भारती स्वतंतरता संग्राम को परास्ति किया और कई एतिहासिक मील के पत्थर दे थे मजूदा इमार्तों ने स्वतंतर भारत की पहली पसंद के रूप में कान किया और भारत के सम्विधान को अनाथों के चस्मदीद बनाया इस प्रकार संसद भवन के सम्रद विरासत का संरचड और राष्टी महत्व का विशे है भारत की लोक्तांत्रिक भावना का प्रती संसद भवन सेंट्रल विश्टा के केद्र में इस्तित है भारत का वर्तमान संसद भवन एक ओपनी वेसक यूग की इमारत है जिसे ब्रिटिस आर्किटेक्ट सर एडविन लूटियन सर हरबर्ट वेकर ने डिजाइन किया था जिसका निर्माड 6 साल 1911 से 1927 में हुआ था मूल रूप से हाउस काउंसिलिंग कहने वाले थे कि इस भवन में इम्पीरियल लजिश्ट लेट्व काउंसिलिंग इस्तित थी अधिक जगह की मांग को पूरा करने के लिए 1956 में संसद भवन में दो मंजिलों को जोड़ा गया इमारत के आकार के बारे में प्रानभिक विचार विमर्च के बाद दोनों वास्तुकारों हरबर्ट वेकर और सर एडविन लूटियन द्वरा एक गोल आकार को अंतिरूप दिया गया था क्योंकि यहां कांसिलिंग हाउस के लिए एक ओलिशियस डिजाइन का अर्माह देता है यहां लोग प्रियरूप से माना जाता है कि मुरैना मध्यपरदेश में 64 योगिनी मंदिर की शैर पर नजर ने कांसिलिंग हाउस के डिजाइन को प्रेरिट किया था हाला कि इसके लिए कोई एतिहासिक प्रमाड नहीं है संसद भावन का निर्माड 1921 में शुरू किया गया था और 1927 में इसे अनावरित किया था यहां लगबग सव साल पुराना है और एक हेरिटेज ग्रेट वन भावन है पिछले कुछ वर्चों में जिम्मेवार के से किये गये हैं उदारण के लिए भावन के बाहरी भाग के हुग 156 में निर्मित दो नई मंजिलों में केंद्री हाल के गुंबत को चुपा गया गया और मूल भावन के अग्रभाग को बदल गी जा गया इसके अलावा जाली सपत पत्रे ने संसत के दो सदनों के हाल में प्राकरतिक प्रकास को कम कर दिया है इसके structure में खास बदलाव करने के साथ साथ पूरे भारत की विरासत को भी दर्साया गया है इसलिए यह संकट और आतियूपयों के संकेत दिखा रहा है और इस थान के संदर में वर्तबान अवसक्ताओं को पूरा करने में सब्चम नहीं है 135 करोड भार्टियों की आकांचाओ को नए संसद भावन को मौजूदा संसद भावन के साथ साथ प्रतिभिम्बित किया जा रहा है लेकिन कई लोगों के मन में यह सवाल आता है ति क्या भारत का सम्विधान लिखने वाले और भारत के पहले कानून मंत्री दाक्तर भीम्राव बेडिकर जी की प्रतिमा को इस नए संसद भावन में स्थापित किया गया है या नहीं या फिर इसके अंदर कौन सिभार्ती संसकर्त और विरासत को दर्साया गया है लोग सभा का आंतरिक हिसा राष्ट्री पच्छी मोर पर आधारित है तो वहीं राजिस्भा का आंतरिक हिसा राष्ट्री पुष्पुत कमल पर आधारित है संसद के प्रांगड में राष्ट्री पेड़ बर्गत लगा हुआ है सबसे ज़्यादा लोगों को हैरान कर रहा है या खंड भारत का नक्षा वहीं अगर बात करें डाक्तर भीमराव बेडिकर जी की परतिमा की तो उनकी तश्वीर पूरे संसद भावन में कहीं भी नजर नहीं आ रहे है इस बात को लेकर लोगों में सरकार के उपर तरह के सवाल उठ रहे हैं परदान मंत्री मोदी ने नए संसद भावन की अधार सिला रखे हुए भले ही बाबा साहिब के नाम का जिक्र किया हो लेकिन उनकी संसद भावन के परिशर में देश के सम्मिधा निर्माता की प्रतिमा लगवाने की कोई योजना नहीं है दोस्तों क्या समझाता हमारे देश की जनता कर पाईगी आवे नीचे कमेंट बाक्स में लिक पर जरूर बताएं वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें